एक गांव में एक अंधा व्यक्ति रहता था। जब भी वह बाहर निकलता रात में तो अपने साथ में एक लालटेन लेकर निकलता था। एक बार बहुत ज़ोर से आंधी तूफान आए और लाइटें वगैरह सब गई हुई थी। तब वह लालटेन लेकर निकल रहा था तो कुछ शरारती लड़कों ने उसे देखा और उस पर हंसने लगे और बोले, देखो देखो अंधा लड़का जा रहा है, देखो अंधा लड़का लालटेन लेकर जा रहा है। अब इस अंधे को कौन बताए कि इसका लालटेन से क्या काम है। उसकी बातें सुनकर वह अंधा व्यक्ति ठिठक कर रुक गया और नम्रता से बोला कि सही कहते हो भाइयों, मैं तो अंधा हूँ, देख नहीं सकता। मेरी दुनिया में तो सदा से अंधेरा ही रहा है और अंधेरा ही रहेगा। मुझे लालटेन का कोई काम नहीं है। मेरी आदत तो अंधेरे में जीने की है, पर आप लोग जैसे आँखों वालों के लिए मैं यह अंधेरे में लालटेन लेकर घूम रहा हूँ। कहीं आप जैसे लोग मुझ अंधेरे में देखे ना पाएँ और धक्का दे दें तो मुझ बेचारे का क्या होगा। इसलिए ये लालटेन मैं अपने पास सदा लेकर चलता हूँ ताकि अंधेरे में आप लोग मुझे अंधे को देख सकें। उसकी बातें सुनकर वे लड़के शर्मसार हो गए और उनसे क्षमा मांगने लगे और प्रण किया कि भविष्य में वे बिना सोचे समझे किसी से भी कुछ भी नहीं कहेंगे। तो इससे हमें यह सीख मिलती है कि कभी किसी को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए और कुछ भी कहने से पूर्व अच्छी तरह सोच विचार कर लेना चाहिए। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को Subscribe करें।